नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तैंतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी वर्तमान समय में ये बहुत ज़्यादा परेशान है अपने स्वास्थ्य को लेके, कैरियर को लेके, नौकरी में भी अनस्टेबिलिटी चल रही है। तो इनको जानना है कि इनका आगे का जीवन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, उत्तम रहेगा कि नहीं, आखिर ये जो समस्या जीवन पर आ रही है इसका मूल मतलब क्या है और आगे के जीवन में क्या सार्थकता दिख रही है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को मैंने समझ लिया है, जान लिया, बताने का कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कि जीवन रेखा क्या कुछ बता सकती है। तो जीवन रेखा आपके जीवन का हर एक स्टेटस को क्लियर कर सकती है। अब इनकी जीवन रेखा बता रही है कि इनका स्वास्थ्य उत्तम नहीं रहेगा, स्वास्थ्य की मेजरली इनको प्रॉब्लम्स आएगी और ये आ चुका है। क्या है उसका मूल कारण और अपनी अपनी हथेली को आप खोल के कैसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं और समय रहते हुए इसका उपाय कर सकते हैं। आज के वीडियो के माध्यम से हम इस बात का डिस्कशन करेंगे। तो अगर आपकी जीवन रेखा इस प्रकार दिखे, छोटी दिखे, तो ये किंतु परंतु वाली बात हो जाती है। ये जीवन रेखा यहाँ पर आके रुक रही है जो कि 55 इयर्स तक की एज है। उसके बाद यहाँ पर से आकर लिंक लगा रही है, मतलब लिंक अप हो रही है। तो एक छोटी सी और एक थोड़ी सी नॉर्मल रेखा आके यहाँ पर मिल रही है। अब इसका क्या तात्पर्य है, क्या अर्थ है? देखिए, छोटी जीवन रेखा कभी भी अल्पायु को दर्शाती नहीं है, याद रखना। या फिर कह लो छोटी जीवन रेखा को देख कर हम ये एकदम कॉन्फिडेंस के साथ ये नहीं कह सकते कि जातक अल्पायु ही होंगे, मतलब जातक की छोटी आयु ही होगी। छोटी आयु हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। और दूसरा, बहुत केसेस में नहीं ही होता है, होता एक्सट्रीम केस में है जिसको हम अपवाद में मानते हैं, जिस पर हम कभी और डिस्कशन करेंगे। अब होता क्या है कि अगर जीवन रेखा छोटी हो तो जीवन पर और भी नेगेटिविटी आती है। नेगेटिव चीज़ में स्वास्थ्य गड़बड़ी, फाइनेंशियल लॉस, मेनली स्वास्थ्य पर ये ज़्यादा इंपैक्ट डालता है। स्वास्थ्य पर इंपैक्ट डाल के अगर वर्स्ट कंडीशन हुआ तो फिर वो एज ख़त्म होने तक की बात आ जाती है। लेकिन छोटी जीवन रेखा को देख के ये कभी भी आप नहीं कहो कि ये अल्पायु ही होंगे बिना किसी और स्थिति को देखे हुए। और भी स्थितियां होती हैं हाथ पर, तो जैसे इनके हाथ पर ये ले लिंक लगा है, लेकिन जीवन रेखा यहाँ से बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं मानी जा रही है। तो इस केस में भी थोड़ा जीवन के स्ट्रेंथ को ये कमज़ोर करता है। दूसरा, परस्पर हाथ पर राहु रेखा रहा है, तो इस प्रकार की स्थिति अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति स्वास्थ्य से परेशान रहेंगे, ये गारंटी है। अगर आपको सही मायने में इसका प्रेडिक्शंस चाहिए, इसका एनालिसिस चाहिए, या फिर कह लो इसका उपाय चाहिए, तो आपको ये स्थिति अगर हाथ पर दिखे तो आप इसका डायग्नोसिस करा के रेमेडी कर ले, बेहतर रहेगा। ये स्वास्थ्य से परेशान है, प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। बीता हुआ चीज़ बता रहा हूँ, बीतने वाला चीज़ पर डिस्कशन नहीं कर रहा, क्योंकि बीतने अगर कोई चीज़ मैं ये बात करूँगा कि भविष्य में ये होना है तो उस पर कम ट्रस्ट होता है, लेकिन जो बीत गया उस पर लोगों को ज़्यादा ट्रस्ट होता है। तो कहने का तात्पर्य है, अगर इस प्रकार की स्थिति हो तो आपके स्वास्थ्य में समस्या आनी है। आपको एक बार हस्तरेखा दिखा के रेमेडी करना चाहिए। अब रेमेडी क्या होगा मैं बताता हूँ। जैसे मान लिया जाए कि आप हमारे पास आए, आपके जीवन पे मुझे स्वास्थ्य में समस्या दिखी, आपकी जीवन रेखा मुझे स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा ही समस्याजनक दिखाई, तो मैं क्या कहूँगा, केयर करो, अच्छे से रहो, जीवन को अच्छे से बिताओ, रूटीन वाइज काम करो, मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस लेके रख लो, भविष्य के लिए आपको अवेयर कर दूंगा। डरने की क्या बात है, बिना जाने आप तो उस समय आपको जब परेशानी आएगी, अगर आप पहले से जान के रखोगे तो बेटर रहेगा। उस समय अगर आपकी परेशानी जीवन पर आएगी तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा ही हताश और निराश करके चला जाएगा, आपको कन्फ्यूजन रहेगा। पहले से अगर पता होगा तो उसके लिए अभी से हेल्थ पर ध्यान देके हर चीज़ टाइमली करके आप चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। बड़ी समस्या ज़िंदगी पर नहीं आएगी, छोटी मोटी आके रह जाएगी। चलिए, ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। तो ये आपके जीवन में एक कारण बना था ये हेल्थ इश्यूज़ का। दूसरा अगर आप देखोगे तो मस्तिष्क रेखा पर भी थोड़े तनाव के योग थे, तो ये भी थोड़ा सा मानसिक तनाव के रूप में जाना जाता है। इस केस में भी जातक को मानसिक तनाव या मानसिक प्रताड़ना का शिकार होना पड़ता है, सामान्य बात है। अगर आप, मैं आगे विचार कर लूँ और क्या चीज़ें हैं आपके हाथ पर, तो अब मैं थोड़ा पॉजिटिव वे में बात करूँगा क्योंकि इनके कुछ कंसर्न हैं अपने स्वास्थ्य के रिगार्डिंग, अपने करियर के रिगार्डिंग। तो देखिए, सबसे पहले तो स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, और राहु रेखा केवल स्वास्थ्य पर ही इम्पैक्ट नहीं डालता, राहु रेखा करियर ओरिएंटेड चीज़ों पर भी इम्पैक्ट डालता है, सक्सेस पर भी इम्पैक्ट डालता है। तो जैसे राहु रेखा का आप रेमेडी करेंगे, दो तीन चीज़ें आपके जीवन पर से क्लैरिटी, दो तीन चीज़ की क्लैरिटी हो जाएगी कि हाँ आपके जीवन में कम से कम ये परेशानी आपको नहीं आएगी। अब थोड़ा मैं पॉजिटिव वे पे बात करूंगा तो भाग्य रेखा शुरुआती दौर से रही है, मतलब अच्छे परिवार से है, बीच में थोड़ी गड़बड़ थी 28 से लेकर 36 में, थोड़े बहुत नेगेटिव एक्सपेंसेस भी थे, ये मान के चल लो 40 वर्ष की आयु तक, 42 वर्ष 43 वर्ष में भी एक था। लेकिन फिर वही बात है, कितनी ही बड़ी समस्या क्यों ना आ जाए, अगर हथेली पर भाग्य रेखा अवस्थित हो तो ये बचाव कराती है, जातक को मदद करती है। तो आपके हाथ पर भाग्य रेखा थी, आगे भी चल रही है। अब भाग्य रेखा होने से क्या होता है ना, जातक कोई भी अपने हिसाब से अगर कार्य करते हैं ना, जैसे अपने हथेली के हिसाब से कार्य करते हैं तो जीवन पर ग्रोथ मिलता है। तो भाग्य रेखा आपकी बेहतर है। सूर्य रेखा अच्छी है, तो सूर्य रेखा आपके टैलेंट को बताती है, जातक बहुत गुणी है, बहुत टैलेंटेड है। यहाँ से भी दिख रही है मुझे एक सूर्य रेखा के ब्रांचेस, जो कि दो तीन ब्रांचेस के साथ है। ये आकृति भी आपको धनवान बनाती है, धन लाभ कराती है। इस केस में भी जातक के जीवन में पैसे आते हैं। यहाँ से भी कुछ स्क्वायर्स बने हैं, तो चूंकि राहु रेखा थी तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट जरूर डाल रही थी, लेकिन स्क्वायर्स अगर हथेली पर रहे तो ये जातक को बेनिफिट कराता है, जातक को तरक्की देता है, एक कंफर्टेबल लाइफ प्रदान करता है। ये चीज़ भी मुझे आपके हथेली बता रही है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो यहाँ पर से दिख रही है एक बुद्ध रेखा, जो कि धन त्रिभुज के साथ प्रॉपरली नहीं बन पाई, लेकिन बुद्ध रेखा है तो आप व्यापार की तरफ जा सकते हैं।
इनकी बड़ी इच्छा थी कि ये व्यापार करे और व्यापार में अपनी संलिप्तता को दिखाते हुए जीवन पर आगे बढ़े। तो व्यापार करने के योग भी मुझे आपकी हथेली बता रही है। तो आप व्यापारिक दृष्टिकोण से भी अपने जीवन पर सफलता व तरक्की को प्राप्त कर सकते हैं, जिसका आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा, नो डाउट। तो व्यापार कर सकते हैं आप। हाँ, आपकी कुंडली को देख के ये मैं आपको समय बता दूंगा कि कब किस समय कैसा व्यापार करना चाहिए, क्योंकि क्या होता है ना, व्यापार में अगर सार्थकता ना रहे या फिर समय में अगर सार्थकता ना रहे और आपने व्यापार स्टार्ट कर दिया हो तो वो भी आपके लिए दिक्कत वाला बात बताता है, वो भी आपको दिक्कत इंडिकेट करता है, वो भी आपको परेशानी देता है। तो सही समय में सही चुनाव करना जीवन पर बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या होगा ना, जीवन पर समस्याएं रहेंगी। चलो ये चीज़ देख लिया आपने। अब मैं आगे विचार कर लूँ और क्या अभी जीवन रेखा के विश्लेषण से आगे के लाइफ पर हम चलते हैं, चीज़ों को बताते हैं कि जीवन रेखा क्या कुछ बता रही है। हालांकि राहु रेखा तो परस्पर थी, बट ये हो गई माइंड रेखा, ये जीवन रेखा। इंपैक्ट तो राहु रेखा का आपके जीवन पर हर समय अंतराल पर है। अभी जैसे आपकी तैंतालीस वर्ष की आयु है, इस बीच में हर दो तीन साल पर राहु रेखा रही है। ये लगभग आपके forty six, forty seven years तक तो हर दो तीन साल में आपकी राहु रेखा है साथ, जिसका आपको नेगेटिव परिणाम देखने को मिलेगा। अगर मैं आगे देख लूँ तो यहाँ से आपकी जीवन रेखा बनी हुई है, फिर ठीक है। 55 के बाद एक ब्रांचेस यहाँ पर अटैच्ड हुए हैं, हालांकि इसका रेमेडी संभव है। बाकी आगे भी जीवन रेखा ने ये भाग्य रेखा का कार्य करेगी। जीवन रेखा ने भाग्य रेखा को जोड़ा है तो ये भाग्य रेखा जीवन रेखा का कार्य करेगी, नो डाउट। चलिए ये तो होगी बात। हालांकि एक बचाव की रेखा मंगल रेखा आपके हाथ पर प्रेजेंट है, जिसका जातक को अच्छा बेनिफिट मिलता है। इस केस में जातक अच्छा बेनिफिट को प्राप्त करते हैं जीवन के रिगार्डिंग। लग्जूरियस लाइफ के प्रॉपर योग बने हैं। थोड़ा बहुत स्ट्रेस था, पारिवारिक थोड़ा स्ट्रेस रहता है, बट शुक्र प्रबल है, मनी मैनेजमेंट अच्छा है, जब भी पैसा चाहिए आ जाता है। शुक्र बढ़िया है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। मंगल पर थोड़े टेंशन के लाइन है और टेंशन ज़्यादा नहीं लेना आपको। शुक्र मंगल बढ़िया है तो लाख समस्या के बाद भी जीवन में कंफर्टेबिलिटी बनी रहेगी, परिवार का सपोर्ट मिलेगा। यवा आकृति जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। थोड़ी बहुत इच्छा शक्ति में कमजोरी है, बाकी ज़बरदस्त थंब है, व्यक्तित्व बहुत शानदार, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर खरी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट तक है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। अगर मैं आगे देख लूँ तो कुछ परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। बाकी माइंड रेखा भी आपकी एक समय लगभग फोर्टी, फोर्टी टू ईयर्स के बाद बेहतर है। ये एक हृदय रेखा का ब्रांच है, ये भी मान लो एक हृदय रेखा का ही ब्रांच है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है। रूटीन को फॉलो करते हैं। भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है तो भाग्य का साथ मिलेगा। कुछ विदेशी धरती से धन लाभ के योग भी बन रहे हैं, यहाँ से दबाव है तो मेहनती है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। ये गजब की एक सूर्य रेखा बहुत बेहतरीन है, यहाँ से भी सूर्य रेखा नजर आ रही है, ये भी देख लीजिए, यहाँ भी देख लीजिए। ये भी एक ट्रायंगल्स है, बहुत ज़बरदस्त स्क्वायर्स बन रहे हैं, बेनिफिट आएगा। कुछ कुछ राहु रेखाएं हैं तो लगभग 45 तक थोड़ा नेगेटिव एक्सपेंस के योग हैं। बाद बाकी ये भाग्य रेखा भी बेहतरीन है। कुछ यात्राओं के योग जीवन पर बने थे। तो ये बुद्ध रेखा भी अच्छी दिख रही है मुझे। ये कुछ यात्राओं के योग बने हैं, जीवन पर यात्राएं रहती हैं इस केस में। दोनों मंगल बढ़िया एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, समर्पित है।
चंद्र पर ये लाइंस ये भी यात्राओं को बताती है, चंद्रमा बेहतर स्थिति में है। जो जब भी धन की आवश्यकता होगी जीवन पर ज़रूर आएगा। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है। तो ऐसे व्यक्ति अपने तेज दिमाग के दम पर जीवन पर आगे बढ़ते हैं। हाँ थोड़ा स्वास्थ्य से परेशान रहे थे, कोई बात नहीं, इसका रेमेडी कर दिया जाएगा। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया और आप व्यक्तिगत रूप से मेष हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।